Summer special healthy drink की रेसिपी आज मैं शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, पीने में भी ये उतनी ही टेस्टी लगती है। इस भयंकर सी गर्मी में और चिलचिलाती धूप में ये स्वास्थ्यवर्धक शरबत आप खुद भी बनाकर पिएं और अपने परिवार वालों को भी बना करके पिलाएं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आज की रेसिपी और मेरी मेहनत आप सभी को अच्छी लगेगी तो मुझे सपोर्ट कीजिएगा। Welcome back to anshu ka pakwan। इसके लिए हमें बेल चाहिए होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं बेल का ही शरबत बनाने वाली हूँ। बहुत ही ताज़ा ताज़ा बेल मुझे आसानी से मिल गया तो मैं यहाँ पे एक बेल ले आई हूँ, बिल्कुल फ्रेश बेल है। और गर्मी में ये बेल जो है ना मिलते ही हैं, तो आपके यहाँ भी अगर मिलते होंगे तो ज़रूर बनाइएगा ये बेल का शरबत। तो चलिए, इसका जो ऊपर का पार्ट है ना वो सख्त होता है, पर अंदर का बिल्कुल ही सॉफ्ट होता है। तो इसे हमें तोड़ना कैसे है देखिए, मैंने इसे बहुत तेज़ी से एक बार में ही पटक करके और तोड़ लिया है। इसे एक बार में ही कोशिश कीजिएगा कि तोड़ें, बार बार इसे मत पटकिएगा। इससे ये होगा कि जब आप शरबत बनाएंगे ना तो वो आपका कड़वा बनेगा। तो कोशिश करना है इसे तोड़ते समय कि एक बार में ही पटक करके तोड़ लें। अब हमें इसे अलग कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से हमें अलग कर लेना है इसके ऊपर के पार्ट को, और इसका जो अंदर का पल्प होगा ना तो उसका हमें इस्तेमाल करना है। तो ये शरबत बहुत ही हेल्दी होती है दोस्तों, तो आपके यहाँ मिलता होगा बेल तो ज़रूर बनाइएगा। और आपके यहाँ इसे किस नाम से जानते हैं वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ तो इसे बेल ही कहा जाता है, पर आपके यहाँ क्या कहा जाता है प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आपके यहाँ इसे किस नाम से जानते हैं। तो चलिए अब हमें इसे एक बाउल में निकालना है। तो इसके पल्प जो है ना इसे हमें निकाल लेना है। देखिए इसमें बीज भी होते हैं और थोड़े बहुत से इसमें लेसे भी होते हैं, मतलब कि ये लसलसापन भी थोड़ा बहुत सा इसका बीज जो होता है ना वो वैसा होता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, बस इसे स्पून की मदद से हमें निकाल लेना है। सारे पल्प को इस बाउल में मैंने निकाल लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है इसमें पानी। तो चलिए मैं यहाँ पे सारे पल्प को निकाल ली हूँ। अब मैं यहाँ पे पानी डाल ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल दो ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद इसे हाथों से अच्छे से मसलते हुए हमें इसे निकालना है, मतलब कि इसके पल्प को छानना है। तो चलिए इसके बीज और पल्प दोनों को हाथों से मसलते हुए फिर हमें इस तरह से निचोड़ते हुए निकाल लेना है। जितने भी इसमें से रेसे होंगे ना वो निकलता चला जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से हमें इसे मसलते हुए निकालना है, देख रहे हैं। तो चलिए ये जो रेसे हैं ना इसे मैं इसी तरह से मसल करके पहले निकाल ले रही हूँ। इससे ये होगा कि पानी के साथ जा कर के इसके पल्प जो है ना घुल मिल जाएंगे और उसके बाद रेसे जो है ना इसके अलग हो जाएंगे। चलिए इस तरह से सारे बीज और रेसे को मैंने निकाल लिए हैं। उसके बाद मैं इसे छानूंगी। तो चलिए एक स्टेनर ले लीजिएगा, उसके बाद इसे छान लीजिएगा। पर बहुत सारे लोग जब बनाते हैं तो नहीं छानते हैं, हाथों से ही इसके बीज और रेसे को बाहर निकाल देते हैं। पर एक बार छान के लेने से ये होगा कि इसमें जो थोड़े बहुत बीज रह जाएंगे या फिर रेसे रह जाएंगे तो वो भी निकल जाते हैं। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरह से मसलते हुए छान ले रही हूँ ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत पल्प बचा होगा ना वो भी निकल जाएगा। देखिए, देख रहे हैं, कुछ इसी तरह से हमें छान करके लेना है। ये बहुत ही हेल्दी शरबत बनता है दोस्तों, तो ज़रूर बना करके देखिएगा और पीने में भी बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी लगता है। आप चाहें तो इस तरह भी खा सकते हैं, ये मीठा लगता है खाने में। चलिए अब मैं इसे निकाल ली हूँ, बाकी के बचे हुए एक्स्ट्रा जो पार्ट थे उसे मैंने अलग कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे आधा कप चीनी ले ली हूँ। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे फिर से पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पहले मैंने दो ग्लास पानी डाला था, उसके बाद मैं यहाँ पे एक ग्लास पानी और ऐड की हूँ। तो तीन से चार ग्लास मैं यहाँ पे शरबत बनाकर तैयार करने वाली हूँ। अच्छी तरह से हमें चीनी को डिज़ोल्व होने तक मिक्स कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से, देख रहे हैं, अच्छी तरह से चीनी को इस शरबत में मिक्स कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा सामान की हमें ज़रूरत नहीं है इस शरबत को बनाने के लिए, पर आप चाहें तो ये शरबत ना दूध से भी बना सकते हैं। फ्रिज में रखा हुआ दूध निकाल करके लाएं और पानी की जगह में आप दूध से इस शरबत को बनाकर तैयार करें। तो चलिए शरबत तो हमारा बनकर तैयार हो चुका है, अब निकाल लेते हैं इसे ग्लास में। तो लीजिए, हेल्दी हमारा समर स्पेशल ड्रिंक बन करके तैयार हो चुका है। तो है ना कितना आसान इसे बनाना, ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस पानी लो और बेल लो और चीनी लो, बस इतने ही से सामान से झटपट से इस स्वास्थ्यवर्धक शरबत को बना करके खुद पिएं और अपने परिवार वालों को भी पिलाएं। तो दोस्तों आज की रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ये शरबत ज़रूर बनाइएगा इस चिलचिलाती सी गर्मी में, जो आपके शरीर को ठंडा ठंडा कूल कूल भी रखेगा। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।